तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को जो दो बड़े अपडेटों के बारे में बताऊंगा, उनमें सबसे पहला तो DRDO के तरफ से निर्माण किए जाने वाले naval antiship missile short range को लेके है और बताया जा रहा है कि DRDO इसके डेवलपमेंट के काम को लगभग समाप्त कर चुका है और जल्द ही इसके टेस्ट का शुरुआत हो सकता है। जबकि वीडियो के आखिरी हिस्से में मैं आप लोगों को भारत के खुद के नए इंडिजीनियस एवैक्स प्रोग्राम को लेकर हाल ही में हुए नए डेवलपमेंट के बारे में बताऊंगा। तो डिटेल में इन दोनों विषयों के बारे में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, कुछ साल पहले भारत की तरफ से डिसाइड किया गया था कि मिसाइलों के जो आवश्यकता है उसके लिए भारत और विदेशों से मिसाइलों को इंपोर्ट नहीं करेगा। इस कारण से जहां पे एक तरफ ब्रह्मोस मिसाइलों के डेवलपमेंट के बाद भारत अपना खुद का क्रूज मिसाइल निर्भय के डेवलपमेंट कर रहा है और साथ ही साथ कई तरीके के अन्य मिसाइल जैसे कि surface to air missile, air to air missile और एयर टू ग्राउंड मिसाइलों का डेवलपमेंट कर रहा है, तो वहीं पे शॉर्ट रेंज एंटीशिप कैपेबिलिटी के भी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए भारत की तरफ से naval antiship missile short range नामक एक मिसाइल के डेवलपमेंट किया जा रहा है। और अब रिपोर्ट के मुताबिक बताया जा रहा है कि DRDO जो कि इन मिसाइलों के प्राइम डेवलपमेंट एजेंसी है, उनके द्वारा मिसाइलों के डेवलपमेंट लगभग समाप्त कर लिया गया है और जल्द ही इसका टेस्ट शुरू किया जा सकता है। वैसे तो पिछले साल भी रिपोर्ट आया था कि मिसाइलों के टेस्ट साल के अंत तक DRDO के द्वारा किया जाएगा, लेकिन पिछले साल ये टेस्ट संपूर्ण ना हो सका और बताया जा रहा है कि अब इस साल के मध्य तक DRDO naval antiship missile short range के फर्स्ट डेवलपमेंट ट्रायल कर सकता है। Basically naval antiship missile short range के जो डेवलपमेंट का काम है वो साल 2017 में ही DRDO के तरफ से शुरू कर दिया गया था। इवन गवर्नमेंट के तरफ से भी इन मिसाइलों के डेवलपमेंट के ऊपर काफी अधिक समर्थन करते हुए करीबन चार सौ चौंतीस दशमलव छह करोड़ रुपए के एक फंडिंग को भी जारी किया गया था। DRDO द्वारा पहली बार इन मिसाइलों को दुनिया के सामने साल 2020 में आयोजित डिफेंस एक्सपो के दरमियान लाया गया था। इवन दोस्तों, तब से ही इन बातों का भी खुलासा हो चुका है कि ये जो मिसाइल है इसका क्या कैपेबिलिटी होगा और ये कितने रेंज में काम कर सकेगा। Basically naval antiship missile short range मतलब NASM-SR 380 kilogram वजन के short range air launch antiship missile है, जिसमें IIR सीकर जैसे एडवांस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया है। और रिपोर्ट के मुताबिक ये जो मिसाइल है इसका वजन करीब करीब 380 किलोग्राम है, जिसमें 100 किलोग्राम के ओवरहेड रहता है, जिसका इतना अधिक होगा कि ये छोटे आकार के और मीडियम आकार के जहाजों के साथ साथ boat, patrol boat, patrol craft जैसे किसी भी तरीके के नेवल खतरों को एक बार में ही न्यूट्रलाइज कर सकेगा। दोस्तों, ये जो air launch antiship missile है बेसिकली इसका इस्तेमाल नेवी के हेलीकॉप्टरों के द्वारा किया जाएगा। और रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि ये मिसाइल करीब करीब 5 किलोमीटर से 55 किलोमीटर के रेंज में ऑपरेशनल हो सकेगा और इन मिसाइलों को 91 मीटर के ऊंचाई से लेके 3 किलोमीटर के ऊंचाई से दागा जा सकेगा। फिलहाल अब तक बताया नहीं गया है कि ये जो naval antiship missile short range है इसका इस्तेमाल इंडियन नेवी के फाइटर जेटों के द्वारा किया जाएगा कि नहीं, पर रिपोर्ट के मुताबिक इन मिसाइलों के डेवलपमेंट के बाद इसके एक एक्सटेंडेड रेंज वर्जन मतलब naval antiship missile extended range के ऊपर भी DRDO काम करेगा, जिसका रेंज 150 किलोमीटर तक होगा। और ये मिसाइल पर्टिकुलरली हेलीकॉप्टरों के अलावा इंडियन नेवी के मैरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट और फाइटर जेटों के द्वारा भी दागा जा सकेगा। दोस्तों, इस तरीके के मिसाइल भविष्य में इंडिया के द्वारा बनाए जाने वाले नेवल हेलीकॉप्टर के साथ साथ मैरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट जैसे कि रिपोर्टों में सुनने को आ रहा है कि DRDO C two nine five के बेस पे एक नया एयरक्राफ्ट का निर्माण करेगा, उसके द्वारा भी इस्तेमाल किया जा सकेगा और संभावित DO two two eight के मेरीटाइम वर्जनों में भी इस्तेमाल किया जा सकेगा। इवन ऐसे हथियार भविष्य में इंडिया के एक्सपोर्ट पोटेंशियल को भी बढ़ा सकते हैं, क्योंकि कई सारे ऐसे देश है जो इस तरीके के हथियारों को अपने बेड़े में शामिल करना चाहता है और दुनिया में ऐसे शॉर्ट रेंज के नेवल एंटीशिप मिसाइलों के काफी बड़ा मार्केट है। दोस्तों अब चलिए वीडियो के दूसरे हिस्से मतलब इंडिया के नेक्स्ट जनरेशन के एवैक्स एयरक्राफ्टों के प्रोग्राम के बारे में जानते हैं। दोस्तों पिछले साल आप लोग कई सारे रिपोर्टों में सुने होंगे कि भारत नेत्र प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए अब Netra 2.0 airborne early warning and control programme के ऊपर काम कर रहा है, जिसके लिए भारत के द्वारा एयरबस ए थ्री ट्वेंटी वन प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल किया जाएगा। रिपोर्ट के मुताबिक एयरबस ए थ्री ट्वेंटी वन प्लेटफॉर्म के इस्तेमाल से पहले DRDO के तरफ से एक एयरबस थ्री नाइनटीन एयरक्राफ्ट को इक्विपमेंटों के टेस्ट के लिए मॉडिफाई करते हुए एज ए टेस्ट बिड के रूप में इस्तेमाल किया जाएगा। और रिपोर्ट में अब बताया जा रहा है कि इंडिया के जो प्राइमरी डिफेंस रिसर्च एजेंसी मतलब defence research and development organisation है, वो ऑलरेडी एक पुराने एयर इंडिया एयरबस ए थ्री नाइनटीन अनुसंधान एयरक्राफ्ट को हासिल किया है, जिसे DRDO के तरफ से अपने बैंगलोर स्थित centre for airborne system facilities में भेजा गया है, जहां पे Indian Air Force की क्रू और सेंटर फॉर Airborne Systems के अधिकारियों के द्वारा इसमें सेंसर्स और इंफ्रास्ट्रक्चर के अपग्रेडेशन किया जा रहा है। दोस्तों यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूं कि अनुसंधान एयरक्राफ्ट को DRDO के नेत्र टू एवाक्स प्रोग्राम में पहला फ्लाइंग टेस्ट फीड के रूप में इस्तेमाल किया जाएगा और इसमें एयरक्राफ्टों के लिए डेवलप किए जाने वाले सेंसर्स पैकेज और अन्य इक्विपमेंटों के टेस्टिंग किया जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे जो नेत्र 2.0 एवैक्स का बात कहा जा रहा है वो असल में intelligence surveillance, target acquisition and reconnaissance और multi mission maritime patrol aircraft के इंडिजीनियस प्रोग्राम है। पर नेत्र 2.0 एवैक्स को निर्माण करने के लिए भारत के द्वारा एयरबस ए थ्री नाइनटीन प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल नहीं बल्कि एयरबस ए थ्री ट्वेंटी वन प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल किया जाएगा। और ये फिलहाल जो DRDO की तरफ से Indian Air Force के लिए नेत्र प्रोजेक्ट के अंतर्गत एवैक्स का डेवलपमेंट किया गया है, उससे काफी अधिक अपग्रेडेड सेंसर्स और लॉन्ग रेंज के सेंसरों से लैस होगा। दोस्तों आपके जानकारी के लिए बता दूं कि ऑलरेडी एयर इंडिया के छह पुराने ए थ्री ट्वेंटी वन एयरक्राफ्टों को Indian Air Force के द्वारा हासिल करते हुए यूरोप में एयरवेज के फैसिलिटीज में भेजा गया है, जहां पे एयरक्राफ्टों के स्ट्रक्चरल चेंजेस को किया जाएगा ताकि इसमें ऐसे एवैक्स के सेंसर्स और एवैक्स के अन्य इक्विपमेंटों को लगाया जा सके। रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि नेत्र 2.0 में नेत्र 1 के तुलना में काफी अधिक चेंजेस है, जो कि आसानी से पता भी चलेगा। ऐसे चेंजेस में beyond line of sight data link, satellite communication system जैसे सिस्टम तो है ही, साथ में इसे अब टेल सेक्शन के करीब रखा गया है। जबकि नेत्र वन के तुलना में इसमें और एक बड़ा तब्दीली यह है कि इसमें अब modified airborne maritime surveillance radar का भी इस्तेमाल किया जाएगा, जो फोर्स मल्टीप्लेक्स सिचुएशन में काफी अधिक मददगार होगा। दूसरी तरफ समुद्र के ऊपर भी निगरानी रखने में इन एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल बढ़िया तरीके से किया जा सकेगा। नया जो रॉडम है उसे भी फॉरवर्ड सेक्शन के तरफ आगे बढ़ाया जा रहा है और साथ ही साथ प्लेन के स्ट्रक्चरल डिजाइन को देखते हुए ये भी माना जा रहा है कि इसमें वेदर राडर को अन्य जगह में भी शिफ्ट किया जा सकता है। जबकि दूसरी तरफ ये भी बताया जा रहा है कि इसके नोज सेक्शन में उत्तम active electronical scan array radar का इस्तेमाल किया जाएगा, जो कि इसके कैपेबिलिटी को और बढ़ाएगा। साथ ही साथ ये भी बताया जा रहा है कि नेत्र वन के तुलना में नेत्र 2.0 में जहाँ पे राडार एंटेना का साइज बड़ा होना था, तो वहीं पे अब ये भी रिपोर्ट हो रहा है कि प्लान के मुताबिक जितना राडार एंटेना को बढ़ाना था शायद अब उससे भी अधिक बड़ा राडार एंटेना का इस्तेमाल इसमें हो, जो एक तरीके से इसकी इफेक्टिविटी को मजबूत करेगा। दोस्तों यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूं कि नेत्र 2.0 प्रोजेक्ट में डेवलप किए जाने वाले कई तरीके के इक्विपमेंट इंडिया के multi mission maritime patrol aircraft के प्रोजेक्ट में भी इस्तेमाल किया जाएगा। कुछ दिन पहले के ही रिपोर्ट में मैं आप लोगों को बताया था कि कैसे इंडिया की तरफ से अब एडिशनल पी एट आई एयरक्राफ्टों को खरीदने के डिसीजन को ड्रॉप किया जा सकता है, जबकि इसके बदले इंडियन नेवी के आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए एक मल्टी मिशन मेरीटाइम एयरक्राफ्ट के डेवलपमेंट सी टू नाइन फाइव एयरक्राफ्टों के बेस में हो सकता है। और इन एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट के लिए DRDO के द्वारा नेत्र टू प्रोजेक्ट के अंतर्गत बनाए गए कंपोनेंटों का इस्तेमाल हो सकता है। दोस्तों DRDO फिलहाल कई तरीके के राडार और एयरबॉर्न एयरक्राफ्टों के ऊपर काम कर रहा है, जिनमें इन सभी एयरक्राफ्टों के अलावा डीओ टू टू एट एयरक्राफ्टों के बेस में बनाए जाने वाले मेरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट भी शामिल है। DRDO फिलहाल Indian air force नेवी के आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए अपने प्रतिबद्धता के तहत नए प्रोजेक्टों का भी शुरुआत कर रहा है और ऑलरेडी शुरू किया गया प्रोजेक्टों को भी समाप्त करने के तरफ आगे बढ़ रहा है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।